खबर लखनों से है जहां हाउसिंग बोर्ड में चहितों के लिए नियम कानून को पुरी तरह से ताकपर रख दिया गया है प्रमुख सचीव आवास में रहे सदाकांत आठीस सिंग पंधारी यादव का कारणामा सामने आया है कमिशन खोरी के चकर में बड़ा फर्जी वाड़ा किया है ब्लैक लिस्टेट नागरजुन कंस्ट्रक्शन कंपणी को अरगों का ठेका दे दिया तो यह गाजयबाद की मंडोला विहार यूजना का काम भी एक दागी कंपणी को दे दिया गया नियम के अनुसार 70 फिसदी बुकिंग के बाद ही टावर का निर्माण होता है लेकिन यहाँ जो बुकिंग भी नहीं हो पाई थी इस नियम को दरकिनार कर दिया गया आर्पी सिंग ने खुद ये आदेश दिये थे कि किस तरह से यहाँ पर ब्लेक लिस्टेट कंपणीयों को फायदा पहुचाया गया है और जो एक नियम होते हैं उस नियम को भी ताग पर रख दिया गया है और अपनी कमिशन बाजी के चक्कर में तो हाउसिंग बोर्ड में सारी अनिमिता सामने आई है जहां अपने ही चहेतों को फायदा पहुचाने के लिए नियम कानून की धज्जिया उड़ा दी गई तो आरफी इंट्रावेंजर की बात करें तो लखनों में 1400 करोड के घोटाले का मामला है कमपनी के घोटाले को लेकर उचिस तरी बैचक है सभी सम्मंधित S-E-X-E-N भी यहां तलब के गए है बैठक में कमपनी के खिलाब कारवाई को लेकर चर्चा होगी बैंक गारेंटी FDR के फर्जी वाड़े पर भी यहां सक्त कारवाई हो सकती है आगरा कोप्रची बैंक के फर्जी गारेंटी का यहां पर इस्तिमाल किया गया और फर्जी तरीके से बैंक गारेंटी का वेरिफिकेशन भी कराए गया फर्जी वाड़े में D.C.B. आगरा के अधिकारी भी शामिन है दिनेश राठावर संतोष शर्मा आलोगर्ग पर भी शिकंजा कसना लगबग लगबग तै माना जा रहा है आरपी इंफ्रा वेंचर के तीनों डारेक्टर तीनों नीदेशकों पर अप शिकंजा कसेगा कमपणी ने बगए टर्न ओवर के 1400 करोड के टेंडर हासिल कर दिये थे मथ्रा और आगरा से लेकर आजमगर तक की टेंडर हासिल किये गए सपा के पूरो मंत्री के भाई की कमपणी है दिनेश राठावर इसका नाम है तो अखिलेश यादो का बेक करीबी शिकुमार राठाव तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्यों इस तरह नियोमों की धज्या उड़ा दिगे जिशिपाल यादो को बरखास किया गया तो सारे टेंडर इन्हें ही दे दिए गए और आगे बढ़ेंगे आज बड़ी खबर राजिस सभा से आई जो यूपे से जुड़ी थी जी हाँ यहाँ पर बीएसवी के अध्याक्ष मायवती ने सदसिता से स्तीफा देने का एलान कर दिया कि मुझे यहाँ दलितों की बात रखने नहीं दी जा रही जिसके रिए में सदन में आई हूँ तो जब उन्हें उपसभापती ने बोलने से रोका तो इस सदन के अंदर देखिए आप किस तरह वहाँ से भड़क कर मायवती चली आई और उसके बाद बाहर मीडिया से मुखादिब होकर उन्होंने कहा कि जब उन्हें सदन में उनके अधिकारों का इस्तेमाल ही नहीं करने दिया जाएगा जब उन्हें सदन में दलितों से जुड़े मुद्दों को उठाने ही नहीं दिया जाएगा तो फिर उनका इस पद पर बने रहने का कोई आचीति नहीं है इसी के साथ उन्होंने एलाम कर दिया कि वो राजसभा के सदसिता से स्तीफा दे रही है तो पुझे आचीति नहीं है तो पुझे आचीति नहीं है पौडर मिला था और कहा गया विस्पोटक जिसके बाद काफी हड़कम्प मचाता फिलाल है विसकान से जुड़ी एक और बड़ी खबर की यूपे विधान सभा में जो संदिक दे पौडर मिला था वो विस्पोटक नहीं है जी हाँ इसलिए अब NIA भी इस मामले में केस दर्ज नहीं कर रही है और इस मामले से हट गई है NIA को सोमार को मुकदमा दर्ज कराना था लेकिन मुकदमा दर्ज नहीं कराया है क्योंकि आग्रा फौरेंसिक लैब की रिपोर्ट पर खुलासा हुआ है कि जो 12 जुलाई को संदिक दे सफेट पाउडर रधान सभा के अंदर मिला था वो विस्पोटक नहीं है अब इस पूरे बयान पर यूपी सरकार ने सफाई दी है और कहा है कि जो आग्रा को PETN का सैंपल भेजा गया है दरसल इस सैंपल में की जांत की विवस्था लैब में नहीं है तो सवाल यही है कि अगर लैब में इस तरह की जांत की सुविधा नहीं थी तो फिर पाउडर को वहां क्यों भेजा गया और युपी सरकार एक बार फिर से SFL लखनो के सैंप यहाँ पर रिपोर्ट का हवाला दे रही है इसका कहरा है कि लखनो की लैब ने सैंपल को P.E.T.N. पाया है बिगत बारज जुलाई को उत्तरप्रदेश की विधान सवा लखनो में एक बिधान सवा के अंदर पाउडर नुमा पधार्थ मिला था जिसकी लखनो एफसल की लैब में उसकी जांच कराई तो सरकार की तरफ से जवाब आया कि वो P.E.T.N. बिसफोडक पधार्थ है और आज सुबह ही प्रंसीपल हॉम सेकेर्टरी ने एक प्रेस नूट जारी किया कि आगरा में वो जो नमूना था उस पाउडर का वो भीजाई नहीं गया अबदा रिकोर्ड अगर बात करें तो यहीं विधी बिग्यान प्रयोग शाला में एक अधिकारी के मताबिक यह बात सामने आई कि पाउडर यहीं आया था जाँच होने के लिए और लेकिन उसमें प्रेस नोट के जरिये यह बताना चाह रहा है कि यहां पाउडर भीजाई नहीं है लेकिन उस पाउडर को उत्तरपदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित नात भी साबित कर चुके हैं बयान दे चुके हैं विधान सवा के अंदर के वो पाउडर लखनव में जब जाच कराया गया तो पी-ई-टी-एन ही पाया गया हलांकि आगरा में ओद्धा रिकॉर्ड जिस तरह से मामला सामने आया कि जाच ही और जाच में वो पाउडर महेज साधारन पाउडर निकला वो पी-ई-टी-एन नहीं निकला अपने सयोगी अर्पीत रजावत की साथ शीप चौहान आगरा समचार प्लस तो FSL के निदेशक कह रहे हैं कि जो पाउडर है दरसल वो पी-ई-टी-एन नहीं है यानि कि उस ताधारन पाउडर है कोई विस्पोचक नहीं है तो ऐसे में अब NIA इस मामले को नहीं लेगी इस मामले में कोई रिपोर्ट भी इसने अपयार दर्ज नहीं कराई है तो निदेशक एसन उपाध्याई हैं जो यहाँ पर इस बाद से इंकार कर रही है कि जो पाउडर मिला है वो विस्पोचक नहीं है लेकिन अगर खुद एसन उपाध्याई के हम बात करें तो इन पर बिहार में कई मुकदमे दर्ज हैं यूपी पुलिस में रहते भी वित्ती अनिमित्ताओं के इन पर जाच चल रही है फरजी तबाद लेकि मामने बिन पर चल रही है तो फिलाल इनका अपना खुद का रिकॉर्ड बहुत सही नहीं है लेकिन अब यहां पर जो जाच हुई है जो लैब की रिपोर्ट आई है उसको लेका सवार ठाते वे कह रही है लेकिन दो अलग लैब के दो विरोधवासी नतीजे दो विरोधवासी रिपोर्ट यहां पर साम में आई जिसे जाहरि से बाते सरकार असहच जरूर हो गई और अब बात करते हैं उप्राश्णपति चुनाव से जूड़ी खपरों की तो आज नामांकन दाखिल किया वेंगेनाईडू ने जो NDA की तरफ से उम्मीदवार है प्राश्पती पतके तो वहीं गुपाल कुष्ण गामी भी आज नामकन भर रहें क्योंकि आखरी तारीख है आज नामकन की अगर आपको हम गडिच समझाएं क्योंकि हम बार-बार कह रहें कि वो परिक्षा जिसके नत सांसदों का समर्थन और एंडिय की बात करें तो इसके पास नेशनल डेमोक्राटिक कर्सुद के पात यहां पर 336 सांसद हैं राजी सभा में और 70 सांसद एंडिय के पास है 406 सांसद सीधे तोर पर गंकेर आईजू के साथ है यानि कि जो एक जरूरी संकर चाहिए उससे बह पास और अगर बाकी की बात करें तो इहां राजी सभा में एंडिय के पास 70 सांसद हैं और 406 सांसद सीधे तोर पर वंक्यान आईजू के साथ है जब कि जरूरी संख्या बल है 300 पिराद यह तो हो गया गड़ी तोर अब बात करते हैं उप्राश्पती पद के उम्मीद्वा अब बारे में और विपक्ष के उम्मीद्वार गोपाल कुष्म गांधी के बारे में तो दोनों ने फिलहार नामंकन दाखिल किया है बंक्या नाईजू के नामंकन के दौरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी राश्पी अध्यक्ष्रा मिथ शाह सुष्मा स्वराज बरि प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग, रिपी अध्यक्ष सोनिया गांधी और तमाम बढ़े देखाने की कोशिश दरूर की गई और गुपाल किश्ण गांधी और वेंकेन आइडू दोने अपना अपना नावांकन दाखिकर दिया उप्राश्वति पत्की उम्मिद्वार के तौर पर कल मतदान संपन्न वेह राश्वति के लिए और अब आज से उप्राश्वति को लेकर चुना को लेकर हल चलते हैं तो ये दो उम्मिद्वार उप्राश्वति पत्के लिए वेंकेन आइडू जो एंडिय के उमिद्वार है तो वही विपक्षी दल ने यहाँ पर गोपाल कि श्रौनाडवाणी, मुली मनोड जोशी तमाम के अविजित मंत्री पहुंचे तो दोनों अपना अपना नामंकर दाखिल कर चुके उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में बड़े अधिकारी होमगार्स के मुग का निवाला भी चीन रहे हैं जी हाँ होमगार्स को अगर ड्यूटी लेनी है तो पहले उन्हें अपने बड़े अधिकारियों की जेवें गर्म करनी होंगी तब जाकर उन्हें ड्यूटी मिलेगी यह रहा है कि इस सब लड़कों को आपने बता दिया आसर सब से कंपीड होगी सर्व लेलिया कली कल मैं कि माइं तो खाल नहीं रखना पहले ले लो भाई अच्छा ठीक तुमियाज साम एक ले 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 लेना है यहां का लपड़ा नहीं रखना ठीक ठीक है ठीक है सर्फ ठीक लेलो यह वहा लेलो कहीं लेलो हैं तह लफणा यहां तो आपके बद मुझे पेसा में घट्टो करें आपको महीं का चपचा बाई दे दूंट है और भाई ले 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 ना वह भी अपना जेए रहा है कि सब लड़कों को आपने बता दिया। यह सब से अपने कमब्ट होगी सबुद्री ले लिया। कली लाई क्ल माई क्वाईचों वाई यहां का लपड़ा नहीं रखना, पहले ले लो भाई। तो इनसे आप ले लेना है, यहां का लपड़ा नहीं रखना, ठीक है, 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 ठीक व्यापारी को ऑनलाइन खरीदारी करना तब महंगा पड़ गया जब उन्होंने फ्लिपकार्ट के से यहां से एक मोबाइल फोन मगाया लेकिन व्यापारी को कमपनी ने फोन के बदले सील पैक डिबे में कपड़े धोने का साबुन भेज दिया और एरफोन चार्जर भेज द होते हैं कि एक व्यापारी जिन्होंने फोन मगाया तो था लेकिन उस पैकेट के अंदर साबुन आया और उसके साथ में ईपी और चार्जर ज़रू था रिकिन मोबाइल की जगे साबुन यहां पर भेजा रहा मैंने एक मोबाइल ओडर गेदा फिलिप कार्ड कमपनी को पांच जुलाई में यह मुझे कमपनी ने आठ तारिकों मेरे दिल्ली एडरस पे डिलिवर करा था जो मैंने 15 तारिकों शामली लाने के बाद खोला क्योंकि शामली को इस सर्विस नहीं है कानपुर से खबर है जहां जादू देखने वाले अधिकारियों को अवैत निर्मार नजर नहीं आ रहा दो आवासी प्लॉट को चोड़ कर व्यवसाइक बना दिया है यानि कि जिस जमीन पर जिस इलाके में केवर आवासी निर्मान की हो सकता है उसे व्यवसाइक बना दिया आवासी जमीन पर रातो रात मॉल खड़ा हो गया मॉल को सील करने और गिराने के आदेश भी हुए लेकिन दबंगई और गुंडई के आगे कांतुर प्रशासन छुप गया केड़े के निकम्बे अधिकारियों ने मानकों की धजिया और आदी नियमों को ताक पर रख दिया और यहां लेंड यूज चेंज करके मॉल अब खड़ा है प्रश्चाचार मुक्तियोगी सरकार के दावे यहां पर फीके पड़ते नजर आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि ऐसा तो नहीं है कि रात को अधिकारी सोय और सुबह जब जगे तो यहां पर मॉल बन चुका था उन्हें जानकारी थी और जाहिर सी बात है कि अधिकारियों की मिली भकट इसमें जरूर रही होगी लेकिन आप देखें कि किस तरह से अब कारवाई जब करने की यहाँ पर एक तरह से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं केड़ी के अधिकारी तुमका कहना है कि यहाँ पर दबंगई दिखाय जा रही है कानपुर बिकास माधी करम ने जहां अधकारी और करमचारी जादू देखकर गोलमाल सीखने की कोशिस करना है उसका जीता जाता उधारण दिखाते हैं उन अधकारी का गोलमाल का मेरे पीछे जो आप देख सकते हैं कि मार्क गोबल आठ जो ये मौल है ये एक आवासी कि जो दो भूखंट अलग अलग हैं उन्हें जोड़ दिया गया और जोड़ करके आवासी को इसे बेवसाइब बना दिया गया साथी साथ जहां इस ये अधकारियों ने इस मामले को लेकर के सील के आदेश दिये गया लेकिन उसके बावजूद भी इस बिल्डिंग को सील किया गया जब इसके बारे में आगे अधकारियों ने जाच मांगी तो अधकारियों ने इसको गिराने की बात गई गिराने की भी आदेश जारी कर दिये गया लेकिन बिल्डिंग बादस्तूर आज भी चल रही है इस मामले को रहे करके आला अधकारी पूरी तरह के से गोल गिराने की जैसी बात को लिख देते हैं लेकिन कहीं पर भी आवासी जगे पर जो बेवसाइक हो रहा है उन पर कोई भी नकेल नहीं कसते हैं स्योगी निर्जवस्ती और कैमरामन विवपांडे के साथ अश्णी निगम कानपूर समाचार प्लस और आगे बढ़ेंगे बरेली से खबर है जहां एक महिला अपने पती के नशी के आदब दो छुड़ाना चाहती थी लेकिन एक तांत्रिक ठग के चकर में फ़स गे जिहां एक मजबूर औरत की सवेदनाओं का सहरा लेकर उसके पती की शराग फुड़ाने का दावा कर ठग तांत्रिक ने उससे करीब साथे तीन लाख रुपए के जेवर ठग लिए और वो रफुचकर हो गया और सोनी की जगे कोईलार रख दिया ऐसे बें महिला ने तांत्रिक के खिलाफ पुलिस में शिकाय दर्ज करा दी है पुलिस का कहना है कि आरूपी तांत्रिक की तलाश की जा रही है कानपूर में घर में बने टिन के गोदाम में धमाका हो गया घटना के देनगर के ओ ब्लॉक की है भारी फोर्स के साथ घटना असल पर पुलिस पहुंची है रस्टेफ की टीम भी पहुंची है SSP सोनिया सिंग ने खुद मौके का मौईना किया धमाके वाली जगे पर कुछ अवशेश मिले हैं जिनसे खतरनात विस्पोर्टक बताय जा रहा है हाला कि अभी पता नहीं चल पाया है कि वस्पोर्टक कौन सा था मौके से पुलिस ने बारह बोर के दो खाली कार्टूस भी बरामत किये हैं बताय जा रहा है कि मकान के एक कमरे में आठ से दस लड़के किराय में रहते थे पुलिस ने इस मामले में चार युकों को हिरासत मिलिया जबकि तीन संदिग्दों की तलाश की जा रही है रात करीब साठे नौ बजे इस खटना के बाद शहर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है और चप्पे चप्पे पर पुलिस को तैनात किया गया है चीडियों के पहले ही चैनर के साथ ही वहीं पर दो कार्थूस हम मिले हैं जो पुराने बहुत पुराने कार्थूस हैं बारा बोर के और उनमें हिट भी नहीं हुआ है और बारूद उनका छितराया वहां पर पढ़ा हुआ था और उनका पर कोई चोट नहीं हुई और धमाक हुआ है और कहीं किसी को कोई च्षोट नहीं यह अभी जा लोगों ने बताया कि यहां पर पे तीन किराएदार रहते हैं और एक ऐसा कमरा है जिस में किराएदारों की संख्या बदलती रहती है कभी दो तीन कभी ज्यादा बढ़ता गड़ता रहता है नंबर तो ये इस संबन में मैंने अभी बताया है कि उसकी सूची बनाई जाए उनको वेरीफाई कराए जाए अभी वो लोग यहां से हट गए है मौके से दो जो कार्टूस होते हैं इसमें एक्स्प् अगली खबर भी कानपूर से है जहां पुलिस ने चापा मार कर जुवा खेल रहे तीन चात्रों को गिरफतार किया है कल्यानपूर थानक श्वेत्र के युनाइटिड नगर में मुखबिर ने सूचना दी कि यहां पर जुवे का खेल चल रहा है जिसके बाद पुलिस ने च चात्रों से पुछता शुरू कर दी लेकिन जिन्दा बॉम उनके पास क्यों था इसका जवाब भी चात्रों नहीं दे पा रहे हैं और पुलिस ने आगे गंभिरता से चांच शुरू कर दी है कि कुछ बिच्चे गर में इकठा होगी कोई जुलन सिर्बदार भी उनके पास है इस सुचना पर हमारी चोकीन चार्ज विद्पोर्स के साथ वहां पर पहुंचे और बच्चों के पास से दो बं मिले हैं और बं के साथ उनके पास से आट थाजार उपे और साइट टोटल आप जो पच्चे थे वो लगब साथ थे और जो थोड़ी देर बार बं निरोदक दस्ता जो उसको बुला लिया गया था और बं में तो दस्ता आकर उसको डिस्पोस कर दिया है बुलंदी शहर में पुलिस अर बदमाशों के बीच मुड़भेड हुई आपको बता दें कि पुलिस की मेरट के एक व्यापारी को निशाना बनाने जारे शातिर बदमाश आमीर उसके साथ ही के साथ मुडभेड हुई बदमाशों ने जब खुद को घिरता हुआ देखा तो पुलिस पर हमला कर दिया जिसमें गोली कोत्वाली देहाद अम्रेश बंगेल को लगी है जबकि कोत्वाली नगर प्रभारी धरनजे मिश्रा की जान उनकी बुलिट प्रूप जैकेट ने बचा ली मुडभेड के बाद पुलिस ने एक बदमाश को गिरफतार कर लिया जबकि इसके साथ ही भागने में काम्याब रहे पुलिस की चौकसी के कारण मेरट के एक व्यापारी का फरण होने से बच गया व्यापारी यहाँ पर किसी बड़ी घटना का शिकार हो सकते थे लेकिन